महिलाओं को घर की लक्षमी का दर्जाग दिया गया है भारतिय समाज में महिला का दर्जा बहुत ही उचा है ऐसे में शास्तुरों के अनुसार महिलाओं के काम का असर सीधे सीधे उनके परिवार और पती पर पड़ता है जिस घर की महिलाओं के चलन खराब होते हैं वहाँ सभी काम उल्टा होता है लक्षमी माता भी नराज हो जाती है इसलिए कहते हैं कि अगर घर में लक्षमी चाहिए तो महिलाओं का खास ध्यान रखना चाहिए क्योंकि महिला खुश तो लक्षमी भी खुश क्या आप जानते हैं कि महिलाओं के किन कामों का असर उनके पती पर पड़ता है शास्त्रों में तो ये भी कहा गया है कि जिस घर के महिला संसकारी होती है वहाँ खुश्यों की कमी नहीं होती है यानि महिलाओं को अपने अंदर गुणों को प्रवेश करवाना चाहिए न कि और गुणों को लेकिन आज कल के फैशन के दोर में सब कुछ उल्टा होता जा रहा है फैशन के नाम पर परंपरा तूटती जा रही है जिसकी वज़ा से घर परिवार पर बहुत बड़ा असर देखने को भी मिलता है आज हम महिलाओं के उन कामों के बारे में आपको बताने जा रहे हैं जिसकी वज़ा से घर में गरीबी आ जाती है या फिर पती के उपर मुसीबतों का पहा तूट पड़ता है पती और पतनी का रिष्टा बराबरी का होता है ऐसे में दोनों जो भी काम करते हैं उसका फल दोनों को ही भुगतना पड़ता है लेकिन घर की लक्षमी अगर बुरे काम करना शुरू कर दे तो पती की बरबादी तय मानी जाती है ऐसे हालात में सब तूट कर विखरने लगता है तो चलिए जानते हैं कि पतनी की कौन सी गलती पती की लाइफ को बरबाद कर सकती है पहला जिनकी पतनी देड़ तक सोती है उनके घर लक्षमी का वास नहीं होता है लक्षमी उस घर से हमेशा नाराज होती है ऐसे में इसका असर पती के काम पर भी पड़ता है दूसरा जो पतनी घर में सफाई नहीं करती है या फिर घर को गंदा ही रखती है ऐसे में घर में दरिदता का वास होता है ये लोग कभी भी अपनी लाइफ में उपर नहीं उठपाते हैं और इसका सीधा असर पती के कारोबार पर पड़ता है ऐसे में महिलाओं को सफाई जरूर करना चाहिए तीसरा अगर पतनी भूख से ज़्यादा खाना खाती है या फिर वो जूठे हाथों खाने को छूती है तो ऐसे घर से लक्षमी माता चली जाती है ऐसे में पते की बरबादी निश्चित रूप से तै होती है चौथा जिनकी पतनी सिर्फ कड़वी ही बाते बोलती है या फिर हमेशा दूसरों का बुरा चाहती है उनका भाग्य हमेशा के लिए डूब जाता है घर में हर तरब से मुसीबतें आने लगती है पती भी हमेशा बीमार रहने लगता है पाचवां जिनकी पतनी नशा करती है उनकी बरबादी तो 100 ठका तै होता है क्योंकि पतनी घर की लक्ष्मी होती है और अगर लक्ष्मी ही गलत कामों में पढ़ जाए तो घर का सत्या नाश हो जाता है ऐसी पतनिया भाग्य साली नहीं होती है नेक्स्ट नाइन स्पिरिच्वल से विन तराय की रिपोर्ट